अरे जब 10% है उसको 10% आरक्षण मिल सकता है, तो हम 52% है तो हमको 52% आरक्षण काहे नहीं मिलेगा?
50 के बाद जब संविधान लागू हुआ तो अब से जो है आरक्षण आप लोगों को दिया जा रहा है। कहीं कहीं हम देखते हैं कि डीएम भी हैं दलित, एसपी भी हैं दलित, ओबीसी भी हैं, आपके अब देश में प्रधानमंत्री भी ओबीसी हैं, आपके राज्य में मुख्यमंत्री भी ओबीसी हैं, तो आप लोग अब आरक्षण क्यों, कब तक आप लोग आरक्षण के जिम्मा पीछे भागिएगा?
जब जब लालू और नीतीश की सरकार आई है तब तब पिछड़ों के लिए इतिहास का काम किया गया। दलित समाज से आगे बढ़े हुए लोग हैं वो आरक्षण छोड़ दे, की छोड़ देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए।
क्या गलत क्या है, गलत इसमें क्या है,
तो चिराग पासवान जी को भी आरक्षण छोड़ना चाहिए था। वो खुद क्या आरक्षित सीट से लड़ रहे हैं, जनरल से जाकर लड़िए ना महाराज।
क्या लाभ है? हाँ हाँ जनरल
की मांग की है जिसकी जितनी जनसंख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। नरसिम्हा राव जो थे वो प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी सरकार थी, तो वहाँ पे उस जो आरक्षण 69% आरक्षण है, 69% आरक्षण वो क्या किया गया कि 9वीं अनुसूची में उसको सरकार पे दबाव था, 9वीं अनुसूची में उसको शामिल। विलास पासवान जी का तैल चित्र जो फेंक दिया गया बाहर रोड पे, जिस सरकार ने फेंक दिया, उसके हनुमान बनते फिरते हैं, उसके गुणगान गाते फिरते हैं। वो व्यक्ति समाज के लिए क्या सोच सकता है?
ये संविधान के आर्टिकल 16(1) के तहत ये उसमें लिखा है कि अगर हमारे देश में जो है सभी लोग एक साथ मिलजुल कर समानता के साथ रहे, और आर्टिकल 15(1) के तहत जो है उसमें ये लिखा गया है कि किसी के साथ अगर भेदभाव होता है तो उसको रोका जाएगा। आप लोग के साथ कहाँ भेदभाव हो रहा है?
किसी को घोड़ा पर बैठने का अधिकार नहीं दिया जाता है, बारात निकल बैठने के पे हत्या हो जाता है, चंपा सार्वजनिक चप्पाकल से पानी पीने पर हत्या हो जाता है, सार्वजनिक कुआं से पानी पीने पे हत्या हो जाता है। कहाँ समानता?
सरकार जो है हमारे बिहार में आरक्षण को बढ़ाकर 50% से 65% आरक्षण जो है ओबीसी को बढ़ाया गया था। हालांकि जो है High court उस आरक्षण को जो है खारिज कर दिया है। वैसे में इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं युवा महासभा के कुशवाहा जो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं, हमारे साथ मौजूद हैं प्रेम मौर्य जी। बात करते हैं, क्या कहिएगा प्रेम जी, अब आप लोग का आरक्षण जो है समाप्त कर दिया गया है, आरक्षण जो दिया गया था बिहार में बिहार सरकार के द्वारा।
देखिए, ये देश के लिए और पूरे बिहार के लिए तमाम पिछड़ी जाति, अति पिछड़ी जाति के लिए ये काला दिन है और विश्लेषण करने की चीज़ें हैं। अदालत ने इस फैसला को लिया है, फैसला में उसका काउंटर हुआ था। लालू मतलब तेजस्वी और नीतीश की सरकार जो थी, जैसे जातीय जनगणना हुआ तो इस आधार पे आरक्षण बढ़ाया गया, क्योंकि जाहिर सी बात है पिछड़ी जाति, दलित, SC ST जो पिछड़ी जातियां हैं उनकी जनसंख्या ज़्यादा है और जनसंख्या जिसकी हम लोग की मांग की है, जिसकी जितनी जनसंख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। क्योंकि देश आज़ाद हुआ, 70-71 साल हो गया, लेकिन आज भी पिछड़े को, दलितों को उस समानता का अधिकार नहीं मिल पाया है पूर्ण रूप से।
किस किस समानता का अधिकार आप बोल रहे हैं? वैसे में हमारे देश में संविधान चलता है, संविधान के माध्यम से ही चलता है, और संविधान में ये संविधान के आर्टिकल 16(1) के तहत ये उसमें लिखा है कि अगर हमारे देश में जो है सभी लोग एक साथ मिलजुल कर समानता के साथ रहे, और आर्टिकल 15(1) के तहत जो है उसमें ये लिखा गया है कि किसी के साथ अगर भेदभाव होता है तो उसको रोका जाएगा। आप लोग के साथ कहाँ भेदभाव हो रहा है?
हर जगह भेदभाव होता है, सामाजिक से लेके और न्यायिक प्रक्रिया तक।
हाँ। हम्म।
न्यायालय पर सवाल नहीं उठाना चाहिए, लेकिन होता है भेदभाव। सामाजिक से लेके न्यायिक प्रक्रिया तक पूरा देश जानता है किस तरह से भेदभाव होता है।
हम्म।
पिछड़ी जाति आप बोलते हैं सबको समानता का अधिकार है, कहाँ समानता का अधिकार है? कहाँ पे है समानता का अधिकार?
नहीं है तो आप
सामाजिक रूप से, कानूनी रूप से भी देखिए, हर जगह समानता का अधिकार नहीं है।
संविधान पर उंगली उठा रहे हैं आप, संविधान पर उंगली उठा रहे हैं आप तो डायरेक्ट।
कॉलेजियम सिस्टम देखिए क्या है, कॉलेजियम सिस्टम क्या है, उसमें कितने जजों की जो पिछड़ी जाति हैं, SC ST है, उनकी नियुक्ति होती है, होती है।
हाँ। हम्म।
99% जो जज हैं सिर्फ एक समाज के हैं। कैसे आप बताइए? किसी को घोड़ा पर बैठने का अधिकार नहीं दिया जाता है, बारात निकल बैठने पे हत्या हो जाता है, चंपा सार्वजनिक चप्पाकल से पानी पीने पर हत्या हो जाता है, सार्वजनिक कुआं से पानी पीने पे हत्या हो जाता है। कहाँ समानता है?
लेकिन संविधान तो कह रहा है ना कि आर्टिकल 15(1) में जो ये आर्टिकल जो लिखा गया, हाँ नहीं नहीं, उसको तो रोका जाएगा, अगर आपके समानता जो है नहीं होगा तो उसको रोका जाएगा
16 में। हाँ हाँ, तो इस चीज को संविधान में तो है लेकिन सामाजिक स्तर पे नहीं आ पाया है। इसका कारण है कि जो आरक्षण है, हाँ जो आरक्षण है, क्योंकि जो समाज व्यक्ति आरक्षण इसलिए दिया जाता है, आरक्षण दिया क्यों जाता है कि कोई व्यक्ति है जिस पे शोषण हो रहा है, ठीक, उसकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए किसी चीज़ में, नौकरी में आरक्षण, शिक्षा में आरक्षण, हर जगह आरक्षण इसलिए दिया जाता है क्योंकि वो समाज आगे बढ़े, पढ़े लिखे आगे बढ़े, नौकरी में हिस्सेदारी लेगा।
निचली स्तर पर, निचली पायदान पर। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे ही नौकरी में हिस्सेदारी लेगा वो, ठीक, नौकरी में हिस्सेदारी लेगा तो वहाँ पे उसकी सामाजिक स्थिति बदलेगी, अफसर बनेगा, रैंक बनेगा।
हम्म।
तो जो अफसर बनेगा तो वहाँ पे लोगों की सोच जो है एक उसके प्रति हीन भावना नहीं रहेगा।
हम्म।
इसलिए वो आरक्षण के जरूरी है समाज को।
अच्छा, आप लोग आरक्षण आरक्षण बार बार हम सुन रहे हैं आरक्षण। आप बताइए, संविधान हमारे देश आज़ाद हुए लगभग लगभग 70-75 साल से ऊपर, मतलब 80 साल लगभग होने वाले हैं जो है। 1950 के बाद जब संविधान लागू हुआ तो अब से जो है आरक्षण आप लोगों को दिया जा रहा है। कहीं कहीं हम देखते हैं कि डीएम भी हैं दलित, एसपी भी हैं दलित, ओबीसी भी हैं, आपके अब देश में प्रधानमंत्री भी ओबीसी हैं, आपके राज्य में मुख्यमंत्री भी ओबीसी हैं। तो आप लोग अब आरक्षण क्यों, कब तक आप लोग आरक्षण के जिम्मा पीछे भागिएगा?
हम आरक्षण के पीछे नहीं भाग रहे हैं, ठीक है। हम सदियों से 3000 सालों से तो शोषण हुआ, जिसको शिक्षा पे सिर्फ एक समाज का अधिकार था, धन दौलत पे एक समाज को अधिकार था 3000 साल से।
हम्म। हम्म। हम्म।
2500 साल से जिसको एक अधिकार है, वो व्यक्ति अगर बोलता है कि देश 70 साल में कि क्या आरक्षण क्या चाहिए, तो मैं पूछना चाहता हूं 2000 सालों से किसको शिक्षा पर अधिकार था, कौन शिक्षा से वंचित रहा? 100% जिसको अधिकार रहा और उसकी जनसंख्या मात्र 10% है। आज जो लोग उंगली उठाते हैं कि आरक्षण पे, वो खुद आरक्षण का लाभ ले रहे हैं EWS के नाम पे। EWS आपने देखा होगा, हम लोग भी देख रहे हैं, बहुत लोग चर्चा कर रहे हैं, बहुत लोग
अरे तो आरक्षण को रोकने वाले, विरोध करने वाले कौन हो सकते हैं? कौन है?
जो खुद आरक्षण ले रहे हैं
कौन आरक्षण ले रहे हैं? आपके प्रधानमंत्री को ओबीसी से हैं, वो आरक्षण,
और खुद
वो अगर आरक्षण बढ़ाते हैं तो उनका फायदा होगा ना, उनके समाज के, उनके जाति के लोगों को फायदा होगा।
वो ओबीसी से नहीं आते हैं, वो भी जनरल से आते हैं, जनरल से आते हैं।
हाँ, कैसे जनरल साथ?
उनका जो समाज है गुजरात से है, गुजरात में वो समाज जनरल से आता है, ठीक है।
शायद गुजरात में जनरल होंगे, लेकिन देश में तो है ओबीसी ना।
हाँ, जनरल में आता है। और सुन लीजिए एक और चीज़, वो लोग आरक्षण का विरोध कर रहे हैं, और जो लोग अभी जो कौन लोग विरोध कर रहे हैं ये अभी जरूरी नहीं है। अभी ये जरूरी है कि जो आरक्षण सरकार ने दिया 65%, 75% किया, 65% और 10% WS 75% किया, उसको कोर्ट ने रद्द किया। जबकि कई ऐसे राज्य हैं जहां पे 50% से अधिक आरक्षण है, और हवाला कोर्ट ने यह दिया है कि जातीय जनगणना संविधान में है किसी विशेष जाति वर्ग को के आधार पे, धर्म के आधार पे 50% से ज़्यादा आरक्षण नहीं दिया जा सकता है। तो मैं उस न्यायालय से सवाल करना चाहता हूँ कि कई ऐसे राज्य हैं जहाँ पे है, क्यों है वहाँ पे है भी क्यों? क्योंकि वो वहाँ पे आरक्षण 1993 में जयललिता की सरकार थी, कर्नाटका आपका जयललिता की सरकार थी, उस समय नरसिम्हा राव जो थे वो प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी सरकार थी। तो वहाँ पे उस जो आरक्षण 69% आरक्षण है, 69% आरक्षण वो क्या किया गया कि 9वीं अनुसूची में उसको सरकार पे दबाव था, 9वीं अनुसूची में उसको शामिल किया गया। और जो जब 9वीं अनुसूची में शामिल हो जाता है उस पर अदालत जो है विश्लेषण नहीं कर सकती है उस चीज़ पे।
अच्छा,
तो ये मैं nitish kumar जी से आग्रह करना चाहता हूँ, tejaswi yadav भी बोलते थे, और इन लोगों से आग्रह करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने आरक्षण तो दिया, लेकिन आपकी अभी केंद्र में सरकार है, उसको 9वीं अनुसूची में शामिल करिए ताकि कोर्ट जो है इस पर हस्तक्षेप नहीं कर सके। और कोर्ट भी हस्तक्षेप कर रहा है। देखिए क्या है, EWS आया, EWS क्या है? एक खास वर्ग के लिए है, एक खास जाति के लिए है, एक खास जाति के लिए।
स्वर्ण समाज के लिए है,
बहुत लोग बोल रहे हैं कि आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए है।
अगड़ी जाति के लिए
मैं उनसे सवाल करना चाहता हूं,
नहीं तो EWS में भी तो जो गरीब गुरबा हैं तो उनके लिए आरक्षण हो सकता है। EWS उनके लिए बेनिफिट भी है और लाभ ले रहे हैं, जैसे आप लोग लाभ ले रहे हैं।
नहीं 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 नहीं, जो लोग बोल रहे हैं कि EWS जो है वो सिर्फ गरीब समाज के लिए है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए है,
हाँ, स्वर्ण समाज के गरीब लोगों के लिए है।
लेकिन वो भी तो जाति हो गया। स्वर्ण समाज के गरीब लोग एक खास वर्ग हो गया, खास जाति हो गया, क्योंकि हम OBC से आते हैं, हम गरीब हैं, हम EWS का फायदा नहीं ले सकते हैं।
हाँ हाँ,
आज क्या है स्थिति, आज
ओबीसी का तो फायदा ले रहे हैं ना जी।
OBC का आज सुनिए तो आज तो OBC, आज ओबीसी से नीचे कटअप जा रहा है ईडब्ल्यूएस का।
मंडल कमीशन लागू करने के बाद जो है OBC का जो आरक्षण बढ़ाया गया उसका तो फायदा ले रहे हैं ना जी।
किसी वैकेंसी में जाके देखिए, ओबीसी का अगर 50 जा रहा है तो ईडब्ल्यूएस का 47 जा रहा है।
हाँ हाँ
ओबीसी से भी नीचे कटअप जा रहा है ईडब्ल्यूएस का। क्यों? इसका कारण क्या है? कटअप क्यों जा रहा है? क्योंकि ओबीसी की जनसंख्या कितनी है, पिछड़ों की जनसंख्या कितनी है आपको मालूम है? पिछड़ों की जनसंख्या है 52%
बताइए। 52%।
पूरे देश में 52% है। आरक्षण कितना है? 27 पॉइंट कुछ परसेंट। और स्वर्ण समाज की जनसंख्या कितनी है? 10%। आरक्षण कितना है?
10%।
10%। मतलब उनके 10 लड़के हैं तो 10 के 10 सीट उनके लड़के के लिए है और हमारे में आधा।
मतलब आप चाहते हैं कि 52% आपको भी आरक्षण दिया जाए पिछड़े लोगों को।
बिल्कुल। अरे जब 10% है उसको 10% आरक्षण मिल सकता है, तो हम 52% है तो हमको 52% आरक्षण काहे नहीं मिलेगा?
हाँ
और उसको रोक दिया गया, 52% नहीं मिला, 39% मिला तो उसको रोक दिया गया। ये देखिए क्रोनोलॉजी क्या है यहाँ पे। देखिए ये लोग क्या करते हैं, कान इस तरह सजा के नहीं धरते हैं, हेत तरी धरते हैं। क्या होता है, पीछवा से धरते हैं, दिखाई नहीं देगा कि कनवा धइल है, समझे? कनवा मतलब क्या धरे कि जाति, ईडब्ल्यूएस, इकोनॉमिकल माने आर्थिक रूप पे आरक्षण।
जब सुनिए ना, हाँ हाँ
लेकिन ये आर्थिक रूप से आरक्षण थोड़ी है, ये जाति रूप से आरक्षण है। और आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति कौन है ईडब्ल्यूएस में?
एक बात मेरा सुनिए,
सारे देश को मैं बता देना चाहता हूँ, आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति कौन है? मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ, अदालत से भी पूछना चाहता हूँ, देश में आर्थिक रूप से कमजोर कौन व्यक्ति है? सरकार जो एक आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति का ढांचा बनाई है, उसी आधार पर ईडब्ल्यूएस देना चाहिए था और सारे वर्ग को देना चाहिए था, लेकिन नहीं, ये खास सामान्य वर्ग मतलब स्वर्ण समाज, स्वर्ण समाज के लिए ईडब्ल्यूएस दिया गया है, वही आपको पता है। और कौन व्यक्ति जिसके पास 5 एकड़ जमीन हो, 5 डिसमिल में घर हो और 8 लाख सालाना इनकम हो। कितना? 8 लाख सालाना।
8 लाख ना,
मैं पूछना चाहता हूं, हमारे समाज से भी बहुत लोग बोलते हैं कि आरक्षण का विरोध करते हैं, उनकी देखा देखी ओबीसी, एससी, एसटी, माइनॉरिटी में कितने ऐसे लोग हैं, कितने परसेंट लोग हैं जिनका 5 एकड़ जमीन होगा, कितने ऐसे लोग हैं जिनका 5 डिसमिल में घर होगा, और कितने ऐसे लोग हैं जिनका 8 लाख सालाना घर का इनकम होगा? है कितने परसेंट है? मात्र 5% भी मुश्किल से नहीं होंगे।
जब आप
दलित एससी एसटी में 1% होगा, एससी में, एसटी में 0 पॉइंट कुछ परसेंट होगा व्यक्ति जिसका 8 लाख, सुन लीजिए, जिसका
सुनिए सुनिए, आप बार बार जो है आप देखिए टारगेट कर रहे हैं ईडब्ल्यूएस को, ईडब्ल्यूएस आरक्षण को, लेकिन आप ये बताइएगा, आप बिहार से हैं ना?
बिल्कुल,
बिहार से हैं, आपके वहीं बिहार में चिराग पासवान दलित समाज से बिलोंग करते हैं।
हाँ बिहार से, हाँ हाँ हाँ,
चिराग पासवान अभी बीजेपी में है, बीजेपी EWS के आरक्षण को सपोर्ट कर रही है और जो है आपके OBC और दलित और SC ST के जो आरक्षण है उसका विरोध करे।
हाँ हाँ हाँ,
सुनिए, सुन लीजिए पहले। लेकिन वही चिराग पासवान जो है अभी नरेंद्र modi के हनुमान बताए जा रहे हैं और वो भी 5 सीट उनको मिला था और पांचों सीट में जो है जितने भी दलित लोग हैं और OBC से अति पिछड़ा लोग हैं, सब लोग चिराग पासवान के जितने पार्टी से जो खड़े हुए हैं उनको सांसद बनाने का काम किए हैं। वे लोग भी SC ST भी नहीं चाहते हैं कि EWS का आरक्षण जो है मतलब हटे और OBC का आरक्षण मिले और SC ST को आरक्षण मिले। वो भी शायद खुश हैं, शायद वो पहले जो ये 70-80 साल जो आरक्षण मिला है उससे वो आगे बढ़ गए होंगे शायद, इसलिए जो है बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं।
अरे आज वो आरक्षण पे जी रहे हैं, आज भी वो आरक्षण पे जी रहे हैं।
हम्म हम्म
उनका हमने बयान भी सुना था कि बहुत सारे बोले थे कि जो जो दलित समाज से आगे बढ़े हुए लोग हैं वो आरक्षण छोड़ दे, सिफारिश कि छोड़ देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए।
हम्म क्या गलत क्या है, गलत इसमें क्या है,
तो चिराग पासवान जी को भी आरक्षण छोड़ना चाहिए था। वो खुद क्या आरक्षित सीट से लड़ रहे हैं, जनरल से जाके लड़िए ना महाराज।
क्या लाभ है? हाँ हाँ, जनरल में खड़ा किए नहीं थे आरक्षण सीट पे, आरक्षित सीट पे आप जनरल में खड़ा किए नहीं थे दूसरे जाति के।
अरे उनको जनरल सीट पे जाके लड़ना चाहिए था।
हाँ। हम्म
खुद आरक्षण पे जी रहे हैं, क्योंकि बिहार में देखिए उनसे ज़्यादा कोई दलित में प्रबल व्यक्ति नहीं है, धनी व्यक्ति नहीं है, ऊंचा व्यक्ति उनसे कोई नहीं है, पारिवारिक उनका खानदानी है, पापा भी मिनिस्टर रहे, सांसद रहे, हर सरकार में मंत्री रहे, उनसे कोई प्रबल तो व्यक्ति नहीं है, और खुद वो आरक्षण का लाभ ले रहे हैं और दूसरों को ज्ञान दे रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये सब लोग लज्जित व्यक्ति, इन लोग के साथ कोई ना स्वाभिमान है ना अभिमान है।
शायद शायद आगे बढ़ गए तो आरक्षण की,
नहीं नहीं, इन लोग के पास ना स्वाभिमान है ना अभिमान है। किस चिराग पासवान की बात कर रहे हैं?
तो चिराग पासवान का आरक्षण की जरूरत है क्या है? 5-5 को सांसद है, अगले 25 में 25 को विधायक हो जाएंगे उनके।
तो वो उनको छोड़ देना चाहिए। तो वही तो हरे हाला काहे कर रहे हैं, हाला काहे काहे कर रहे हैं।
नहीं, हाला नहीं कहाँ कर रहे हैं, ये सच्चाई है ना।
इस चीज को हम अपने समाज के बीच हाला करके नहीं है, अधिकार अच्छा से
चिराग पासवान भी तो चाहिए रहे ना कि EWS का आरक्षण बना रहा है और OBC SC ST का आरक्षण खत्म हो जाए, तभी ना बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं।
जिस दिन वो चाहेंगे ना, ठीक, जिस दिन खत्म हो जाएगा SC ST, इस सांसद का इनका सपना हो जाएगा।
हाँ। हम्म हम्म
क्योंकि सांसद कहाँ से बनते हैं? जो आरक्षित सीटवा है वही सांसद बनते हैं ना।
हम्म
लेकिन हाँ, ये नहीं चाह रहे हैं कि बढ़े, ये नहीं चाह रहे हैं कि बढ़े, ये चाह रहे हैं कि केवल हमको ही लाभ मिलता रहे और किसी को लाभ ना मिले, ये चाह रहे हैं।
हम्म मिला जाए।
और मैं उनसे सवाल भी नहीं करना चाहता, क्योंकि जो अपने पिता का नहीं हुआ वो व्यक्ति समाज का क्या होगा।
हम्म पिता का नहीं होगा, ये क्या कह रहे हैं?
जिसके पिताजी का, स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का तैल चित्र जो फेंक दिया गया बाहर रोड पे, जिस सरकार ने फेंक दिया, उसके हनुमान बनते फिरते हैं, उसके गुणगान गाते फिरते हैं, वो व्यक्ति समाज के लिए क्या सोच सकता है भाई?
हाँ, रामविलास पासवान। हम्म
जिसके खून से पैदा लिया उस खून की अदा कोई नहीं चुका सकता है, तो समाज का क्या चुका सकता है?
हम्म हाँ,
वो लोग मानसिक रूप से गुलाम व्यक्ति हैं, समाज के लिए सोचने वाले व्यक्ति ही नहीं है, और ना पढ़े लिखे व्यक्ति हैं। पढ़े लिखे तो है नहीं, आर्टिकल तो मालूम नहीं है, कोई विशेष सोच तो है नहीं। चांदी के चम्मच लेकर पैदा लिए हैं और चांदी के चम्मच लेके डिस्को डांस किए हैं। अब जानबे करते हैं हिंदी फिल्म में कौन रहता है, रंगललिया किए हैं, एक तरह से बोला जाए किए हैं। इसके बाद अपना पॉलिटिक्स में आए, विरासत संभाल रहे हैं, लज्जित होके सब सारा कुछ अपना जो है सब कुछ इज्जत दाव सब बेच के तो उन पे बात नहीं।
मतलब ये बताइए, आरक्षण High court आरक्षण समाप्त किया है तो आरक्षण के लिए लड़िएगा आप High court से?
बिल्कुल काहे नहीं लड़ेंगे, काहे नहीं लड़ेंगे।
High court से लड़िएगा कैसे?
सुप्रीम सम्राट चौधरी बयान दिए ना जी, देखिए सम्राट चौधरी का थोड़ा बहुत ईमान जगह जगह है, उन्होंने दिया, लेकिन देखिए उस पर कितने लोग हावी हो गए वो पूरा।
हाँ हाँ, अरे हैं तो भाजपा ना सम्राट चौधरी।
लेकिन वो बोले हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट में लड़ेंगे, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, बोले इनका काउंटर करेंगे हम सुप्रीम कोर्ट में।
हाँ, शायद बोला गया होगा कि एक बार बोल दीजिए।
अरे बोले तो अरे
सिन्हा जी का नहीं बोल दे रहे हैं जी, वो भी तो उप मुख्यमंत्री हैं।
किस समाज से हैं,
तो जो भी समाज से हैं, मतलब
समाज किस समाज से है, किस समाज से है?
जिस जो भी समाज से हैं, अब समाज का हम नाम नहीं लेंगे।
हाँ, और जो समाज विरोध कर रहा है उस समाज से, ये मैं बिल्कुल उनको दे देना चाहिए।
हाँ, तो इस्तीफा दिवा दीजिए ना सम्राट चौधरी को, इस्तीफा दिवा के बोलिए अभी नहीं रहेंगे पार्टी में।
अगर आपको कुछ दबाव आता है आप दीजिए और समाज के लिए लड़िए, पूरा समाज आपके साथ खड़ा होने का काम लेगा। हम लोग आपके साथ हैं, आप लड़े रहिए, बिल्कुल आप लड़िए और हम लोग आपके साथ हैं।
शकुनी चौधरी जैसा आवाज में होना चाहिए ना। हाँ,
जहां बोलिएगा जो लाठी डंडा गोली खाने के लिए हर तरह से रेडी हैं, कलम से लड़िएगा कलम से, बंदूक से लड़िएगा बंदूक से लड़ने के लिए भी हम लोग रेडी हैं बिल्कुल।
आरक्षण के लिए।
क्यों? क्योंकि EWS आया, EWS जब आता है सामाजिक आधार पे, कई ऐसे राज्य थे जहां पे 50% प्लस आरक्षण था, फिर वो 10% आरक्षण कैसे लागू हो गया? क्योंकि वो भी तो जाति आधार पे है। जब जाति आधार पे वो लागू हो सकता है, पूरे देश में लागू हो सकता है, उस पर एक कोई केस काउंटर नहीं होता है, तो फिर पिछड़ों के यहाँ पर आरक्षण मिलता है, किसी महाराष्ट्र में भी मिला, तो ये चिलबिलाने और तिलमिलाने क्यों लगता है?
मतलब आरक्षण चाहिए भी आप लोगों को, पूरा लड़िएगा आप लोग ना, छोड़िएगा नहीं।
आरक्षण चाहिए, काहे नहीं चाहिए? अरे आप अपना हक अधिकार आरक्षण का भीख मांग रहे हैं क्या?
ऐसा बात रहता तो आप लोग सरकार बीजेपी के नहीं बनने देते रहते थे जी।
अरे भाई भीख, अरे नहीं, अरे अब यही तो लोगों को अपने समझाने की जरूरत है, अपने लोगों को समझाने की जरूरत है।
ओबीसी की जनसंख्या ज़्यादा है। हाँ, समझ, आपके लोग मूर्ख हो गए।
मूर्ख नहीं है, थोड़ा विचलित है और ज्ञान नहीं है, क्योंकि एक प्रोपेगेंडा।
हाँ तो फिर हाँ, मंडल कमीशन लागू करवाने के लिए रोड पर उतर गए थे सभी नेता लोग, आज कहाँ है नेता आपके?
सुनिए, अरे तो अरे उतरेंगे, कहीं नहीं उतर नहीं रहे, उतरेंगे, सब लोग उतरेगा। देखिए क्या है, एक प्रोपेगेंडा जो न्यूज चैनल है ना, एक प्रोपेगेंडा चलाता है कि जाति आधारित करना। देखिए हम क्या बोले कि कानवा हे तरिया के नहीं धरता है, वो लोग हे तरिया के धरता है और हाथवा सही कहिए कानवा धरा है, लेकिन किसी को दिखाता नहीं है। जैसे EWS है, आर्थिक आधार पर आरक्षण, लेकिन उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में है कि सामान्य वर्ग के लिए, सामान्य वर्ग कौन? स्वर्ण समाज के लिए ही केवल है। और जिसका 8 लाख सालाना इनकम हो, 5 एकड़ जमीन हो, भैया हमारे 5 एकड़ जमीन नहीं है, हमारा गांव में कोनो OBC दलित के 5 एकड़ जमीन ना है, 5 एकड़ जमीन और 2 डिसमिल नहीं थी, 8 साल सालाना इनकम ना है।
हम्म। अच्छा, अंत में क्या संदेश दीजिएगा लोगों को, अपने समाज के लोगों को?
मैं यही समाज नहीं, इसकी लड़ाई लड़ा जाएगा, ये बिल्कुल सोच है।
अब तो जो है आरक्षण आपका समाप्त हो गया बिहार का।
और आज खत्म हुआ, कल सरकार बनेगी, फिर से लागू होगा। और मैं nitish kumar जी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, इस पर निर्णय लें, क्योंकि आपने लाया है।
हम्म
और एक चीज़ है, जब जब लालू और नीतीश की सरकार आई है तब तब पिछड़ों के लिए इतिहास का काम किया गया, लेकिन उसको मिटाने का ये भाजपा काम करती है। मैं जानता हूँ nitish kumar
हम्म
जी के जो सपना है वो सामाजिक नेता है, समाजवादी नेता है, लेकिन क्या है वो उनके इर्द गिर्द वाले लोग जो हैं वो डाइवर्ट कर देते हैं, डोर में बंधे हुए हैं, उससे आज़ाद होइए।
हम्म। दूर दूर में बंधे हुए होंगे चारों तरफ से। चलिए,
आपके कार्यों को कैसे आप खुद जानते हैं, कौन लोग विरोध कर रहे हैं और कौन लोग विरोध कर रहे हैं और कौन आपके साथ में है, क्या है, सब आप जानते हैं।
मतलब आपका कहना है कि फिर से पलटी मारिए दें इधर ना।
पलटी मारने का नहीं है बात, पलटी मारने का नहीं है बात, है अपने समाज को अधिकार दिलाने की बात है, बात है अपनी स्वाभिमानिता की बात है, बात है अपनी जमीर की बात है, अपनी जमीर को जिंदा रखने की बात है, अपने समाज के लिए लड़ने की बात।
हाँ। हम्म। हाँ।
जिस चीज को lalu prasad yadav, रामविलास पासवान, nitish kumar संघर्ष करके छात्र जीवन से लड़े, जिस चीज़ के लिए लड़े, उस चीज़ को दाव पे लगाया गया, nitish kumar जी के द्वारा दिया गया, उस चीज़ को कोर्ट ने रिजेक्ट किया।
हम्म।
और कोर्ट को रिजेक्ट कराने वाले लोग कौन हैं और आज विरोध करने वाले कौन हैं, ये समझने की ज़रूरत है। और मैं तमाम OBC SC ST के लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि वो लोग जो हैं वो अपनी हक अधिकार के लिए आगे आएँ और जो भी अपनी अधिकार है उसको समझें, बहकावे में ना आए, पीछे पीछे चलने का काम ना करें, बल्कि अपनी स्वाभिमानता और ज़मीर को जिंदा रखते हुए अपनी जो विरासत है उसको कायम रखने का काम करें।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद प्रेम मौर्य जी। देखिए, आरक्षण क्यों जरूरी है, आरक्षण का समय सीमा क्या होता है, और आरक्षण जो है बिहार में जब लागू हुआ था जातिवार गणना के बाद तो समाप्त क्यों किया गया, इस पर जो हम लोग चर्चा कर रहे थे। हालांकि जो है इस वीडियो के ऊपर आपका क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आरक्षण कितना महत्वपूर्ण है, जो आरक्षण सवर्ण समाज के लिए मिला है उनके लिए कितना महत्वपूर्ण है, और जो आरक्षण मंडल कमीशन के माध्यम से जो है लागू किया गया था ओबीसी, अति पिछड़ा और SC ST के लोगों को, इन लोगों के लिए क्यों जरूरी है। तो आगे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आप लोग देख रहे थे Parsumit live news, मैं reporter Amit Kumar Singh. Thank you, जय हिंद।